मकर रासी वालों का आज का रासी फल यनी की 30 सितंबर 2020 का रासी फल लेकिन सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ 30 सेप्टिम्बर 2020 के पंचांग के बारे में आज तिथी है चतुर दसी नक्छत्र है पुर्बा भाद्र पद पक्छ है सुकल पक्छ दिन है बुद्ध बारे आज के दिन सुर्य उदय का समय है 6 बज की 13 मिनट में सुर्य अस्त का समय है 6 बज की 7 मिनट में रितु है सरद आज का दिन काल है 11 घंटे 53 मिनट 58 सेकेंड का महिना है अस्विन आज के दिन सुभ समय नहीं है असुभ समय सुरू होता है 11 बज के 45 मिनट एम से 12 बज के 40 मिनट पी एम तक राहु काल सुरू होता है 12 बज के 10 मिनट पी एम से एक बज के 49 मिनट पी एम तक दिसा सूल है उत्तर दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग दोस्तों इस वेडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें इस वेडियो के नीचे जै स्री गनेस कमेंट कर दें इस वेडियो के अंत में आपके आज के दिन का अनोखा तोट का भाग्य साली रंग और भाग्य साली अंक है तो आप उसे भी देखें और आज माने का प्डियास करें सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके दामपत्ते जीबन आपके बैबाहिक जीबन के बारे में दोस्तों दामपत्ते जीबन के दृष्टी को उनसे आपका शमय सामान ने तोर पे बहुत ज्याद बिहतर और सांदर है दोस्तों आज से पहले अगर आपके जीबन साथी के साथ किसी छोटी मोटी बात को लेकर आपका नोक जोक आपका मतभेद हो गया था तो आज के दिन अपने दामपत्ते जीबन को आप मजबूत करने का प्डियास करें क्योंकि आज के दिन इस काम को करने में आपका शमय आपका भग्य आपका साथ अब सिदेगा लेकिन अगर आपके धन संपती की बात करें तो पैसों के द्रिष्टी कोन से आपका समय सामान से थोरा सा नीची है दोस्तों आज के दिन किसी भी व्यक्ती के साथ अगर आप धन संपती का लेन देन करते हैं पैसों का आदान परदान करते हैं तो लेन देन करते समय आपको साबधानी बरतना होगा वैसे अगर आपके स्वास्त की बात करें तो स्वास्त के द्रिष्टी कोन से आपका समय सामान नी रहेगा न जयाद बिहतर न जयाद खराब आज के दिन अपने रहन सहन अपने खान पान के प्रती अगर आप साबधान रहते हैं तो आने वाले समय के दोरान आपके सुवास्त के मामलों में कही कोई पड़ेशानी नहीं होगा वैसे अगर आपके घर पड़िबार की बात करें तो घर पड़िबार के दृष्टी को उनसे आपका शमय बहुत ही जयादा बहुतर और सांदार है आज के दिन आपके घर पड़िबार में सब ही लोगों के साथ आपका शम्बंध बहुत ही जयादा मजबूत और बिहतर होगा तो इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन किस उपाई को आज माने के बाद आपका शमय बिहतर और सांदर होगा दोस्तों आज के दिन अपने समय को बिहतर और सांदर बनाने के लिए आप अपने पूजा अस्थल में सफेद संख की अस्थापना करें और उसकी पूजा पाठ करें अगर आप ऐसा करते हैं तो आने वाले समय के दोरान आपके जीबन में कहीं कोई पड़ेशानी नहीं होगा आज आपके लिए भाग्यसाली अंक है वन यनी की एक आज आपके लिए भाग्यसाली रंग है काला और नीला तो दोस्तों इस वीडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें इस वीडियो को आप हड़ जगा से यर कर दें धन्यवाद